तो गाइस आज किस वीडियूम देखने वाले वेसे सेकंडी वालों के लिए बॉटनी फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर और थर्ड पेपर तीनों पेपर को एक साथ वेकिस के इंप्रोमेंट एक्जाम के लिए तो क्या कि हम पोटेंट रहने वाला है जो हम आपको बता रहे हैं इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा आप 18-19 कोशिन आपको बदाएंगे और इन कोशिनों को याद करके आप 85% ला सकते हैं बिल्कुल 85% यहां से बाहर नहीं जाने वाला ठीक है तो क्या कि आपको पढ़ना पढ़ेगा इंप्रोमेंट एक्जाम 2021 के लिए तो याद रखो जो यहां से बाहर कुछ नहीं जाने वाला ठीक है तो यहां से काफी इंपोर्टेंट है बहुत जाता है ठीक है और बाकी आपको पिछली बार भी आपने पढ़े होंगी काफी कोशिन तो आपको सब कुछ यात होगा ठीक है पस थोड़ा सा आपको देखना है इससे जादा पर बता रखा है नीचे देखने की जरूत नहीं है उसके बाद में आसंग जनन क्या होता है जिसे हम क्या होता है तो क्या होता है इसको आप पढ़ेंगे की बारे में याद करेंगे उसके बाद में महत्व की बारे में देखने के बाद में नीचे जाएंगे क्या होता है इसको पढ़ लेना सौट में अंतर पूछ लेता है अपसे विलियन क्या होता है और उसके बाद में नीचे हम जाएंगे और यह हम देखेंगे इसमें हमें क्या क्या देखना है 2021 के लिए तो यह देखने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा गंजी कंप्लेक्स को उसके कार क्या होते हैं यह हम याद करेंगे क्या होता है इसके बारे में याद करेंगे और उसके बाद में मैंडल के तीन नियम को पढ़ लेना हाईजियन बरका सिध्धान उसको आप देखेंगे तो इसके बाद में नीचे हम और भी कोशन देखेंगे घुक है तो इसको महने उपर उसको एक निचे देखता है यह यह मैंने उपर बता चुक आँगू हूँ हो गया है कि झाले को यहां से यह सो शुमारा सह H Ajage और आपको बता दिया उपर और उसकी बाद में इसके बाद में हमें इको सिس्टम की बाद में हमें पढ़ना पड़ेगा प्लांन टंकोन ठोड़ो देखें चीजीन एंजिनिडिरिंग क्या होता है इसको पूछा जाएगा शॉट में याद रखना भी पूछा जाएगा शॉट में तो अच्छी तरीके से को देखने माइट्रो केंडिडिया क्या होता है ठीक है यह देख लेंगे और उसके बाद में देखो सैफर भापता को छोड़ो कारवन चकर को पढ़ लेना लेमार्क बाद त जिलोजीन पढ़ा होगा तो उसको लेमार्क बाद डार्विन बाद की बिलेचन अब बगारा ठीक है अलोचना बगारा यह सब पढ़ेंगे फूट सेंकला क्या होती है फूट चैन के बाद में फूट जाल के बारे में देखेंगे यह दोनों और उर्जा का पैरामिंट बह बहुत बढ़ता मैंने उपर बता रखा है तो इसको पढ़ लेंगे आप लोग बस यह था सैकंड पेपर में जो हमें पढ़ना है बाकी कुछ पढ़ने की जुरूत नहीं पढ़ेगी इको सिस्टम देखें बैंक्रोस को पढ़ लेना बैंक्रोस क्या होता है इसको पढ़ें क्या होता है दकिर सारोहन क्या होता है उसकी क्रिया रिदी कि त्यांट होता है रासर के आल के बाध में देखेंगे और में दोनों प्लांटों के अंतर पूछता है यह प्लांटों के अंतर पूछता है एकसे पुछे लेंगे Ox structure of protein होता है उसको हम पढ़ेंगे, उसके बाद में ecosystem is most important, EC system, eco code से कहते हैं, यह पढ़ेंगे, जो lipids होते हैं, उसके महत और उसके बसा क्या होते हैं, यह हम देखेंगे, इसको पढ़ेंगे, enzyme के type बगरा, coenzyme most important होता है, coenzyme, DNA, RNA में अंतरा हम पढ़के जाएंगे एक बार, और apple enzyme भी पूछ लेता है, हमसे कभी कभी, apple enzyme तो यह भी पढ़ेंगे, उसके बाद में बिंदू सरावन क्या होता है, इसको देखेंगे, पराशन में उपर बता चुका हूँ, पराशन दाब नीच छोड़ दीजेंगे, इसको कोई जरूत नहीं है, याद करने की, लेकिन द पूर्दो, कारवन चक, नाइटुजन चक, उपर वाले में पेपर मता रखा था, वने, प्रो-इंजाइम क्या होता है, इसको हम देखेंगे, ठीक है, और प्रेद, फिट सिद्धान क्या है, इसको देख लिजाए, और जीन डर्वनसी होती है, सीड डर्वनसी दिसे कहते है है, बीज की संद्र्वति, ठीक है, प्रषुपति क्या होती है, इसके कार, उसके सरचना के बारे में हम était past करेंगे, तो प्रषुपति का होती है, इसको देखेंगे, और इसके बाद में एक और हैंस स्टैप की फोर चक्र कहते हैं इसको पढ़ देना एक बार ठीक है इसको और एंजाइम देखो दो हमने आपको कहें जब एंजाइम का परगी कर पढ़ोंगे तो वह एंजाइम एंजाइम क्या होता है सब भाही पढ़ोंगे कुछ जादा देखने की जूरुत नहीं है पस इतना सा आप देखके जले जाते हो तो मैं आपसे बादा करता हूं कि 85% मिलेगा थोड़ी महिनत करोगे संगर्ज करोगे तभी हम थोड़े एक्स्टर नमबर आ सकते हैं कुछ सोचो बिना संगर्ज के कुछ है आपको लगता है नहीं उड़ेगा बिना संगर्ज के आपको याद रहता है ठीक है तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नहीं तब तर के रिए बाई-बाई